नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे unesco C C N यानी क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क के बारे में। हाल ही में भारत की दो सिटीज़ kozhikode और gwalior, इन दोनों को इस लिस्ट में शामिल किया गया है, इसलिए यह करंट अफेयर पर्सपेक्टिव से हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो आज इस वीडियो में हम इससे रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को कवर करेंगे और हम ये भी देखेंगे कि kozhikode और gwalior में ऐसा क्या है जिसकी वजह से इन सिटीज़ को unesco की सी सी एन यानी क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क की लिस्ट में डाला गया है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, काफ़ी नई चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, G K, geography, science, environment and ecology के तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, ये सिटी ऑफ kozhikode जो कहाँ है, केरल में, और मध्य प्रदेश की एक सिटी है gwalior. इन दोनों को unesco की सी सी एन की जो लिस्ट है उसमें अभी डाला है, जिसकी फुल फॉर्म है क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क। अब देखो, जिन भी सिटीज़ को unesco की सी सी एन लिस्ट में डाला जाता है उसमें सात क्रिएटिव फील्ड्स में से कोई एक फील्ड की चीज़ें वहाँ पे उस सिटी में देखने को मिलनी चाहिए। तो ये जो सात क्रिएटिव फील्ड्स हैं इनमें से आती हैं crafts and folk arts, design, film, gastronomy, literature, media arts, music. तो अब जो kozhikode है उसको लिटरेचर की कैटेगरी में डाला गया है और जो gwalior है उसे म्यूज़िक की कैटेगरी में डाला गया है। तो अब सबसे पहले हम unesco की सी सी एन के बारे में देखेंगे, इसके ऑब्जेक्टिव्स के बारे में देखेंगे और उसके बाद फिर हम इन दोनों सिटीज़ को इंडिविजुअली कवर करेंगे। अब देखो, unesco के creative cities network C C N, इसको सबसे पहले दो हज़ार चार में क्रिएट किया गया था, बनाया गया था, ताकि कुछ सिटीज़ जिनकी जो आइडेंटिफिकेशन है वो क्रिएटिविटी है, कुछ ना कुछ यहाँ पे क्रिएटिव चीज़ें हो रही हैं और वो उनकी आइडेंटिफिकेशन है, उस प्रकार के सिटीज़ के बीच में कोऑपरेशन को प्रमोट करने के लिए दो हज़ार चार में इसको बनाया गया था। अब यहाँ सवाल है कि कोऑपरेशन इनमें प्रमोट करके क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे कोऑपरेशन को प्रमोट करके एक स्ट्रेटेजिक फैक्टर की तरह यूज़ किया जाए सस्टेनेबल अर्बन डेवलपमेंट के लिए। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे you C C N के अंडर सौ से ज़्यादा देशों में तीन सौ पचास सिटीज़ आती हैं। ये जो नेटवर्क है इसका एम है कि क्रिएटिव, सोशल और इकोनॉमिक पोटेंशियल जो है कल्चरल इंडस्ट्रीज़ का, उसका यूज़ किया जाए सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए। इसको unesco के जो गोल हैं कल्चरल डाइवर्सिटी, उसको पूरा करने के लिए और उसे प्रमोट करने के लिए लॉन्च किया गया था। ध्यान रखिए, कल्चरल डाइवर्सिटी, हमारे भारत में भी क्या बोला जाता है कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी है। तो unesco का एक गोल है कि कल्चरल डाइवर्सिटी को हम प्रमोट करें, उसे प्रमोट करने के लिए ही इसे लॉन्च किया गया था। इसके साथ साथ कुछ जो थ्रेट्स हैं जैसे कि क्लाइमेट चेंज है, राइजिंग इनइक्वालिटी है। इनइक्वालिटी का मतलब होता है एक ऊपर चला जाएगा एक नीचे रह जाएगा, तो इन दोनों में इक्वालिटी नहीं होगी, इसको इनइक्वालिटी कहते हैं। और रैपिड अर्बनाइजेशन, रैपिड अर्बनाइजेशन भी एक बहुत ज़्यादा थ्रेट है आज रूरल से भाग के लोग अर्बनाइजेशन की तरफ जा रहे हैं। कई रूरल एरियाज़ में भी रैपिड अर्बनाइजेशन हमें देखने को मिल रही है, जो कि अच्छी चीज़ नहीं है, क्योंकि इससे हो क्या रहा है, पेड़ काटे जा रहे हैं, पूरे फॉरेस्ट के फॉरेस्ट काटे जा रहे हैं और वहाँ पे होटल्स, बड़े बड़े मकान, दुकानें ये सब बनाए जा रहे हैं, लेकिन जो हमारा एनवायरनमेंट है, जो नेचर है, वो ख़राब होती जा रही है। तो रैपिड अर्बनाइजेशन भी हमारे देश में या पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा थ्रेट है। क्लाइमेट चेंज और राइजिंग इनइक्वालिटी तो है ही। तो हम एक रेजिलियंस जो है उसको स्ट्रेंथन करें इस प्रकार के जितने भी थ्रेट्स हैं इनके खिलाफ। तो ये भी एक एम है कि क्यों unesco की सी सी एन को लॉन्च किया गया। अब हम बात करते हैं कि unesco की सी सी एन की जो लिस्ट है इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। इसके ये ऑब्जेक्टिव्स हैं कि जितने भी मेंबर सिटीज़ हैं उन सारों को ये अलो करता है कि अर्बन डेवलपमेंट के लिए क्रिएटिविटी को एक एसेंशियल कंपोनेंट की तरह माना जाए, उसको रिकॉग्नाइज किया जाए और पब्लिक, प्राइवेट सेक्टर और जो सिविल सोसाइटी है उन तीनों में partnership, public sector, private sector और जो सिविल सोसाइटीज़ हैं इन तीनों में पार्टनरशिप को बढ़ाया जाए ताकि हमारी जो अर्बन डेवलपमेंट है उसके लिए क्रिएटिविटी एक एसेंशियल कंपोनेंट बने। ये जो सिटीज़ होती हैं इन सारी की सारी सिटीज़ को जिनको भी यू एन की सी सी एन यानी क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में डाला जाता है, इन्हें यू एन का जो एजेंडा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट उसको भी अचीव करना पड़ता है, आपने ध्यान रखना है। इस पूरे के पूरे नेटवर्क की हाईलाइट ये है कि यहाँ पे जितने भी इन सिटीज़ के मेयर्स होते हैं, आप सब जानते हो कि सिटीज़ में मेयर्स चुने जाते हैं, तो जितने भी मेयर्स होते हैं इन सारे के सारे मेयर्स की एक एनुअल कॉन्फ्रेंस होती है, साल में एक बार इनकी पूरी कॉन्फ्रेंस होती है। मेयर्स के साथ साथ बाकी नेटवर्क सिटीज़ के जो भी स्टेक होल्डर्स होते हैं वो सारे भी इस मीटिंग में, कॉन्फ्रेंस में पार्ट लेते हैं। अब यहाँ पे इस कॉन्फ्रेंस में ये करते क्या हैं, एक दूसरे ने जो भी अच्छे अच्छे इनिशिएटिव्स लिए होते हैं उन सारों को एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। ये एक यूनिक ओकेशन होती है ताकि अलग अलग जो क्रिएटिव सिटीज़ हैं पूरी दुनिया की उन सारों के बीच में जो टाइज़ हैं उसको स्ट्रेंथन किया जाए। तो ये इसकी एक हाईलाइट होती है जहाँ पे जितनी भी सिटीज़ हैं उनके मेयर्स और उनके साथ उनके जो स्टेक होल्डर्स हैं वो सारे मिलते हैं साल में एक बार एक एनुअल कॉन्फ्रेंस में और फिर अपने एक दूसरे के साथ जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें अपने अपने सिटीज़ में करी होती हैं उन सबको शेयर करते हैं। इसका फ़ायदा क्या है कि जितनी भी क्रिएटिव सिटीज़ हैं पूरी दुनिया में उनके बीच में जो टाइज़ हैं उनको स्ट्रेंथन करने में यहाँ पे मदद मिलती है। मेन ऑब्जेक्टिव जो है इस कॉन्फ्रेंस का वो यही है कि जो प्रैक्टिकल इन्फॉर्मेशन है पॉलिसीज़ की उसको एक्सचेंज करना, जो मैंने आपको पहले भी बताया, और कोई भी अच्छा काम अगर एक सिटी कर रही है तो उसके बारे में बाकी सिटीज़ को भी बताना ताकि उन सिटीज़ में भी वो अच्छे काम हो सके। इससे इंटरसिटी कोलैबोरेशन को बढ़ाने में भी क्या मिलती है, मदद मिलती है। अब यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि मेयर्स की हर साल कॉन्फ्रेंस होती है, तो लास्ट ईयर कॉन्फ्रेंस हुई थी ब्राज़ील के सैंटोस में, इस साल कॉन्फ्रेंस हुई है इस्तानबुल। इस्तानबुल जो है वो कहाँ है, तुर्की में। तो अभी इसका नाम तुर्की है, पहले इसका नाम टर्की था, लेकिन अब कुछ समय पहले इन्होंने अपना नाम बदल के तुर्की रखा। तो क्यों रखा तुर्की?
रसब तैयब अर्दोगन ने कहा कि भाई तुर्की जो है वो हमारे कल्चर को अच्छे से बताता है। तो और भी बहुत से फैक्ट्स हैं जिसकी वजह से तुर्की का नाम चेंज करके तुर्की रखा गया है। इसको मैंने अच्छे से एक अलग वीडियो में कवर किया है विस्तार से, आप उसे चाहें तो देख सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और मेरे चैनल के बाकी वीडियोज़ को भी अगर आप चाहें तो देख सकते हैं। मेरे चैनल में जाके काफ़ी gk Tricks मैंने बनाए हैं, काफ़ी और भी वीडियोज़ मैंने बनाई हैं। एक बार आप मेरी Playlists को भी चाहें तो ज़रूर चेक कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पे बात क्या हुई कि मेयर्स की जो एनुअल कॉन्फ्रेंस होती है वो लास्ट ईयर ब्राज़ील के सांतोस में हुई थी, इस साल तुर्की के इस्तानबुल में हुई। और नेक्स्ट जो दो हज़ार चौबीस में इनकी कॉन्फ्रेंस होगी, एनुअल कॉन्फ्रेंस, जितने भी ये नेटवर्क में सिटीज़ आती हैं इनके मेयर्स की, वो पोर्तुगल के ब्रागा में होगी। तो ये आपने ध्यान रखना है। अब हम एक एक करके बात करते हैं kozhikode की और उसके बाद gwalior की। देखिए kozhikode जो है उसको इस लिस्ट में डाला गया अपने लिटरेरी ट्रेडिशंस के लिए। kozhikode घर रहा है, होम रहा है कई ऐसी प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज़ का जिन्होंने स्टेट के लिटरेरी और कल्चरल वर्ल्ड में अपना काफ़ी योगदान दिया है। यहाँ पे आपको सौ से ज़्यादा पब्लिशिंग बैनर्स मिल जाएंगे, बहुत ज़्यादा लाइब्रेरीज़ आपको मिल जाएंगी जो कि kozhikode का जो लिटरेरी ट्रेडिशन है उसको बढ़ाती है, इन्हेंस करती है। सबसे पहली मलयालम नोवेल जिसका नाम था kundalatha, उसका जन्म भी kozhikode में हुआ था अठारह सौ सत्तासी में। उसके जो ऑथर थे उनका नाम था appunedungadi, ये आपने ध्यान रखना है। ये ऑथर हैं पहली मलयालम नोवेल जिसका नाम है kundalatha. इसके अलावा और भी बहुत ज़्यादा राइटर्स हुए हैं जो kozhikode की धरती ने दिए हैं, जैसे एस के पोटेकट हो गए, वाइकोम मोहम्मद बशीर हैं, उरूब हैं, थिकोदियान हैं, एन एन कक्कड़ हैं, एन वलसाला हैं, अकबर ककाटिल हैं, पुनाथिल कुंजाब्दुल्ला हैं, एम टी वसुदेवन नायर हैं। तो इस प्रकार से बहुत से बड़े अमेजिंग राइटर्स हुए हैं जो kozhikode की धरती ने दिए हैं। अब हम बात करते हैं gwalior कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में। gwalior जो है उसको बर्थ प्लेस माना जाता है इंडियन क्लासिकल सिंगर tansen का। tansen जो कि अकबर के नौ रत्नों में से एक रत्न थे। इसको unesco ने creative city of music declare किया है। तो मैंने आपको सेवन अलग अलग पॉइंट्स बताए, उसमें से जो म्यूज़िक है उस लिस्ट में gwalior को डाला गया है। gwalior जो है इसको ग्लोबल रिकॉग्निशन मिली है अपने म्यूज़िक के लिए। gwalior जो है उसे प्रीमियर और ओल्डेस्ट घराना माना जाता है म्यूज़िक का, खासकर ये जो ख्याल सिंगिंग राग होते हैं। तो इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक में भी काफ़ी अलग अलग प्रकार के राग होते हैं, उसमें ख्याल सिंगिंग राग होता है जो gwalior के म्यूज़िक घरानों से आता है। अब देखो ये जो gwalior का घराना है, ऐसा माना जाता है कि जो जितने भी भारत के म्यूज़िक घराने हैं उन सारों का जो ओरिजिन है वो यही gwalior का घराना है। तो यही कारण है कि जो gwalior का घराना है इसे सबसे एंशिएंट माना जाता है, इसको गंगोत्री कहा जाता है, यानी कि ये ओरिजिन है ख्याल रागा का। तो ये आपने ध्यान रखना है। अब वैसे तो gwalior ने बहुत से इंडियन क्लासिकल म्यूजिशियन दिए हैं, लेकिन उसमें दो का नाम सबसे ऊपर आता है, एक है tansen, एक है बाईजू बावरा। देखिए सबसे पहले बात करते हैं tansen. tansen जो है उनका जन्म बिहार में हुआ था।
और ये अकबर के नौ रत्नों में से नाइन जेवल्स जो थे अकबर के, उनमें से एक थे। फिर बात करते हैं बायजू बावरा जी की। बायजू बावरा जो हैं इनका वैसे जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ था, लेकिन बाद में ये gwalior शिफ्ट हो गए थे क्योंकि ये एक मेंटोर की तरह काम कर रहे थे, वहाँ पे स्टूडेंट्स को ये म्यूज़िक सिखा रहे थे और इनको पैटर्नाइज़ किया गया था राजा मानसिंह जी के द्वारा। तो राजा मानसिंह इन्हें काफ़ी पैटर्नाइज़ किया करते थे, ये फैक्ट आपने ध्यान रखने हैं। अब देखिए kozhikode और gwalior, इन दोनों सिटीज़ के अलावा और भी कुछ सिटीज़ हैं जिनको unesco की C C N creative city network की लिस्ट में डाला गया है। उसमें से kozhikode gwalior के साथ साथ आते हैं varanasi, srinagar और chennai. तो अब देखो इन पांचों को याद रखने का एक ट्रिक है। ट्रिक है save save creativity creativity of K G child. ये एक छोटा सा ट्रिक मैंने बनाया है, save creativity of K G child. K G में पढ़ने वाले बच्चे की जो क्रिएटिविटी है उसको सेव करना है। देखिए क्रिएटिविटी से आपके पास आ गया creativecitynetwork, फिर सेव में से से आपके पास आ गया srinagar, वे से आपके पास आ गया varanasi, के जी में के से आपके पास आ गया kozhikode, जी से आपके पास आ गया gwalior, चाइल्ड में आपके पास आ गया chennai. तो ये कुछ इंडियन सिटीज़ हैं जो unesco के सी सी एन लिस्ट में आती हैं। I hope आपके वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Politics, economy, G K tech, geography, science, environment, ecology के तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा और GK currentaffairs और gk tricks के ऐसे वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।